सर क्या आपकी जो ड्राफ्टिंग टेक्निक है क्या वो स्मार्ट लेक्चर से कवर हो जाएगी? यार देखें, मुझे इस प्रोफेशन में अल्लाह ने जो इज़्ज़त दी, आ, इस ऑडिट प्रोफेशन में भी, टीचिंग प्रोफेशन में भी, उसका एक रीज़न ये था कि मैंने चीज़ों को है ना ऑडिट जैसे सब्जेक्ट को उसको लॉजिकली एक्सप्लेन करना स्टार्ट किया, सही है। ड्राफ्टिंग टेक्निक के ऊपर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मैंने फोकस किया।
पर एक हम एक हेडिंग डाल देते हैं रिस्क फैक्टर की, ठीक है। तो मैं आगे एक और चीज़ लिख देता हूँ, स्टैंडर्ड लाइन है, therefore there is a risk of, ठीक है। अच्छा, ये रिस्क क्या हो सकता है? ये ओवर स्टेटमेंट का भी हो सकता है, मिस स्टेटमेंट का भी हो सकता है और अंडर स्टेटमेंट का भी हो सकता है। थोड़ा 315 को रिवाइज करें, वो कहता था कि जी अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करने के बाद आपने रिस्क को लिंक करना है एफएस लेवल से या एजर्शन लेवल से। बैलेंस शीट के कुछ आइटम लिख देते हैं, ये 7-8 हमने अकाउंट बैलेंसेस लिख दिए। अच्छा, इसके बाद class of transaction PNL, sir इस पर कौन सी होती है? सर इस पर रेवेन्यू होते हैं, इस पर मेरे पास परचेजेस होती हैं, इस पर मेरे पास एक्सपेंसेस होते हैं। सर बैलेंस शीट की एजर्शंस क्या होती थी? Existence, completeness, rights and obligation and valuation, ये चार एजर्शंस हमारे पास बैलेंस शीट की होती थी। सर हमारे पास पीएनएल की क्या एजर्शन होती थी? Sir occurrence, completeness, accuracy, cut off and classification. तो सर पीएनएल के आगे मैंने पांच एजर्शंस लिख दी। और प्यारे बच्चों आखिरी में मैंने एक चीज लिख रहा हूं, ऑडिट रिस्क, सही है। ये हमेशा आपका एक स्टैंडर्ड टेम्पलेट होगा, सही है।
और जो चीज़ें आपस में लिंक्ड होती है ना, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स आपस में लिंक्ड होते हैं, आ, इसको इसके ऊपर मैंने बड़ी तवज्जो दी, सही है। तो अल्लाह ने फाइनल में भी बहुत नाम बनाया, कैफ में भी नाम बनाया और बच्चे ने अप्रिशिएट किया इस चीज़ को कि यार एक चीज़ समझ में आ रही है कि मैं पढ़ रहा हूँ तो क्यों पढ़ रहा हूँ, रादर इसका रट्टा लगवा रहा हूँ, ठीक है। तो अच्छा, अब जब मैं जब मैं स्मार्ट लेक्चर्स मैंने रिकॉर्ड करा है सारे, तो आप यकीन करें स्मार्ट लेक्चर में एक चीज़ जो कि मैं फिजिकल क्लास में या वन नोट में या वाइट बोर्ड में या वन क्लास में लॉजिक या लिंकिंग, स्पेशली लिंकिंग या ड्राफ्टिंग एक्सप्लेन करने की जो कोशिश कर रहा होता था मैं, आप यकीन करें वो स्मार्ट क्लासेस में ज़्यादा अच्छे से समझ आ रही है, सही है। उसका रीज़न ये है कि बड़ी सिंपल सी बात है, मैं बैठ के एज ए टू फोर्टी पढ़ा रहा हूँ लेट से छठे हफ्ते में, ठीक है, या आठवें हफ्ते में या तीसरे महीने में या चौथे महीने में एज ए टू फोर्टी पढ़ा रहा हूँ, और मैंने एज ए तीन सौ पंद्रह जो है वो लेट से तीन महीने पहले पढ़ाया था। तब टू फोर्टी पढ़ाते हुए मुझे बच्चे को तीन सौ पंद्रह रिकॉल करवाना पड़ता था, वो फिर बैठ कर रजिस्टर के किताब पेजेस पलट रहा होता था, मैं बैठ के फिर एज ए तीन सौ पंद्रह के डायग्राम वापस से बना रहा होता था। ये सारी इनएफिशिएंसीज है, सही, ये सारी इनएफिशिएंसीज है। और फिर बच्चा परेशान होता था, भाई यार याद नहीं आ रहा, याद नहीं आ रहा, वो रजिस्टर लेके नहीं आया। वो सारी चीज़ें स्मार्ट लेक्चर में अब आपके सामने आ जाती है, सही है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम एज फाइव फिफ्टी रिलेटेड पार्टी पढ़ रहे हो, उसके अंदर एज ए तीन सौ पंद्रह भी है, एज ए दो सौ चालीस भी है, एज ए सात सौ पाँच भी है। तो जहाँ मैं उन सब्जेक्ट्स की या उन टॉपिक्स की लिंकिंग करवा रहा हूँ, तो वो जो क्लास में हमने पढ़ा हुआ था तीन सौ पंद्रह दो सौ चालीस, वो फ़ौरन से आपके सामने आना स्टार्ट हो जाएगा, सही। वो फ़ौरन से वो स्लाइड्स आपके सामने आना स्टार्ट हो जाएंगी। जितनी भी इनएफिशिएंसी है, बड़ा फ़ायदा है, सही है। अच्छा।